असलाम अलेकुम मेरा नाम है आसिफशा आप देख रहे हैं इस वक्त टेक्निकल आसिफशा यूट्यूब चैनल आज हम अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं यह आप लोगों को बॉक्स नजर आ रहा है लेटिस मॉडिल के यह एरबड्स हैं एरफून है आज इसकी अन्बॉक्सिंग करेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कि क्या कॉलिटी है इस एरबड्स की और क्या लुक दिया गया इस एरफून में तो यह बॉक्स आप लोगों को नजर आ रहा है मेरे हाथ में मॉडिल है इसका बी क्यू टैन यानि बी क्यू दस इसका मॉडिल है और उपर मेंशन किया गया है कि हाई फाई आउडियो साउंड फारलेस और यह उपर एरबड्स को डिस्पले किया गया है यहाँ पर एरफून को मेंशन किया गया है साइड में वारलेस हैट सेट को मेंशन किया गया है बैक साइड पर आगर आप इसको देखें तो यहाँ पर इसके पावर बैंक को जो एरबड्स का जो बॉक्स है उसको मेंशन किया गया है आप लोगों को नजर आ रहा होगा मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं यह box हर एंगल से ताकि आप लोग देख सके चाइना की यह product है और बहुत ही unique box बनाया गया इसका और style को भी mention किया गया है और 20 मीटर से 10 मीटर की range पर यह एरफून काम करता है portable true wireless earbuds बनाया गया है और चलके अब आप लोगों को इसकी unboxing और इसका review पेश करके दिखाते हैं क्या quality इस एरफून की और देखने में यह एरफून किस तरह का look देता है और क्या इसकी color light है या इसका जो digital display दिया गया है उसके बारे में चलके आप लोगों को दिखाते हैं तो box को unbox करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप लोग नूँ आए हैं हमारे चैनल पर और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो जल्दी से subscribe करें साथी bell icon को प्रेस करना मत बूलें मैं हमेशा आप लोगों के लिए इस तरह की video लेकर हाजिर होता हूँ तो अब चलते हैं बिना टाइम जाय कि यह को unbox करते हैं जहां पर इसका model number mention किया गया है BQ10 तो अब इसके box को open कर देते हैं यहां से आप लोगों को दिखा देते हैं यह देखें यह इसके box को हमने open कर दिया है और बाकी box दिखा देते हैं box खाली है और इसको फिल नीचे इसकी user manual और ये इसकी user manual दी गई है जिस पर BQ10 को यानि इसकी model को mention किया गया है और कुछ Chinese language के अंदर इसकी user manual है यहां से English है और back से Chinese language है आप लोग read करना चाहें तो इसको read कर सकते हैं मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ ये box आप लोगों को नजर आ रहा है BQ10 का और ये इसका user manual है इसे फिलाल मैं side के रख देता हूँ और आप लोगों को दिखाते हैं ये इसकी एक packing के अंदर इसकी charging cable दी गई है ये type C तो नहीं है और micro charge की ये pin दी गई है small cable दी गई है यहां से आप plug करके इसको charge कर सकते हैं और ये कुछ extra इसके air दिए गई हैं जो small, medium, large आप use कर सकते हैं जो भी आपको suit करता है आप वो इसको set कर सकते हैं अपने air के हिसाब से इसको भी फिलाल हम side में रख देते हैं यहां पर ताकि आप लोग देख सके हैं जिसके अंदर air bites को रखा जाता है इसके wrapper को मैं remove कर देता हूँ और यह आप लोग display में light देख रहे हैं तो यह flash light है recording के दोरान जो light आ रही है और यह देखेंगे आप इस तरह से यह इसका display दिया गया है कुछ आपको अगर इस पर scratches नजर आ रहे हैं तो यह इस पर protector लगावा sticker protector ताकि scratches ना आएं इसके digital display पर तो इसलिए यहाँ पर right और यहाँ पर left है यहाँ से अगर आप लोग देखेंगे तो यह micro charging की port की जगा दी गई है जहां से आप charge कर सकते हैं और यहाँ से आप USB port अगर लगा कर emergency की सूरत में easily इस product के बारे में जान सकें यह आगा है इसके air birds है यह यह right है right को हम right में रख देते हैं इस तरह से यह देखें आप लोगों को display नजर आ रहा है unique display बनाया गया है green color की air birds में light blink हो रही है जो आप लोगों को शाएक flash light की वज़ा से वाज़ नहीं आ रही होगी और उपर यह air birds को right को right को mention कर रहा है charging को 100% इसकी battery चार्ज हो ज़ी है power bank की और यहां से आप देखें इसके left को भी हम निकाल कर यहां पर यह देखें दोनों air birds आप लोगों को इस वक्त चार्ज हो charging होते वे इनका display digital display भी आप लोगों को देखने में नजर आ रहा होगा यहां से देखें इस तरह से इसको बन कर दें तो भी इसका digital display आप लोगों को नजर आ रहा होगा इसको बन कर देते हैं इसकी charging की जगह को यह देखें बिल्कुल इजी लिए आप लोग देख सकते हैं यह earbuds charge हो रहा है 99% है और complete information में आप लोगों को इस earbuds जिसका model मैंने आपको बताया BQ10 यह earbuds है हाई फाई sound quality के बारे में इसके बताया गया इसे फिलाल हम रख देते हैं यहाँ पर यह आप लोग charging होते वे देख रहे हैं और मैं आप लोगों को इसको pair करके दिखा देता हूँ कि यह इसको आप किस तरह से pair कर सकते हैं यह देखें इसके हम Bluetooth को open कर देते हैं और इसके earbuds को हम निकाल देते हैं इसमें से फिलाल और इसे हम यहाँ रख देते हैं earbuds को यहाँ रख देते हैं और यह देखें इसको pair करते हैं इस device को और यह देखें फोरण बहुत जल्दी BQ10 यह model इसको हम यहाँ पर pair कर देते हैं और यह pair हो गया बिल्कुल easy इसका method है इसको connect करने का आप लोगों को sound quality की अगयर इसको हम check करें तो इसमें यह है कि फिर copyright का issue आजाएगा तो इसलिए हम इसको sound quality आप लोगों को नहीं दिखा सकते हैं तो मैंने आपको connect करके दिखा दिया कि किस तरह से इसको connect करना है और किस तरह से आप इसको इसको इस्तिमाल कर सकते हैं तो दुबारा मैं इसको power bank में रख देता हूँ आप लोगों को दिखा देता हूँ यह left है और यह right है किस तरह से इसको connect करना है वो तरीका भी मैंने आप लोगों को बता दिया easy method है इसका इसको connect करने का सिरफ Bluetooth open करें और within second यह connect हो जाता है इसमें कोई issue ऐसा नहीं है कि आपको time लगे और यह देख सकते हैं आप लोगों को मैं इसका display दुबारा दिखा रहा हूँ power bank भी देख सकते हैं यहां से इसकी charging का दिया गया है back से देख लिए हैं इसके power bank को यहां से क्या angle से आप लोग देख सकते हैं आप लोगों को नजर आ रहा है आप लोग देख रहा है इस वाग यह digital display आप लोगों को इस वाग दिखा रहा है कि यह 98% इसका power bank चार्ज हुआ वा है और आप लोगों को complete मालूमात मैं आप लोगों को इस air birds के बारे में दे चुका हूँ इसके अलावा भी अगर आप लोगों को कोई सवाल हो तो आप लोग comment section के अंदर मुझसे पूछ सकते हैं मेरी पूरी कोशिश होगी मैं आप लोगों को जवाब दूँ कि आप लोगों के साथ क्या मुझकिलात आ रही है और आप लोगों को ये वीडियो कैसे लगी उसके बारे में आप लोगों ने बताना है comments में कि आप लोगों को ये air birds इनका look, इनका design आप लोगों को कैसा लगा ये देखें आप लोगों को नजर आ रहा है इसका box बहुत यूनिक box बनाया गया है BQ10 air birds है इसके price के बारे में भी मैं आप लोगों को पताता चलूँ तो ये हमने AliExpress से buy किया अगर आप लोग भी buy करना चाहते हैं तो वहाँ description में मैं इनका link देदूँगा वहाँ से आप इसको buy कर सकते हैं तो ये थी हमारी आज की वीडियो अगर वीडियो पसंद आईए तो हमारी चैनल को subscribe ने किया तो जल्दी से subscribe कर दे हम हमेशा आप लोगों के लिए इस तरह की वीडियो लेकर हाजिर होते हैं अगली वीडियो तक के लिए मैं आप लोगों से चाहूंगा इजाज़त फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ जब तक के लिए अलाहाफिस